Hello friends, welcome to engineering dot in. दोस्तों, हमारे इस चैनल पर आपको रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय जबलपुर की एग्ज़ाम रिलेटेड अपडेट्स मिलती रहेगी और साथ ही एनटीपीसी और ग्रुप डी के भी लेक्चर आपको आने वाले समय में मिलेंगे। तो बिना किसी देरी के प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन भी ज़रूर दबाएँ। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं जो अभी एग्ज़ाम होने वाली है। जैसा आप सभी को पता है, रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय जबलपुर और ओपन बुक एग्ज़ाम लेने वाला है और इसी से इसी के रिगार्डिंग उन्होंने जो निर्देश है, जो एक स्टूडेंट को फॉलो करने हैं, उनके बारे में यहाँ पर बताया है कि कैसे आपको क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना है, कैसे जमा करना है, कितने टाइम में जमा करना है और सारी प्रोसेस क्या होने वाली है। तो चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, जैसा आप यहाँ पर टॉपिक देख सकते हैं, परीक्षार्थी हेतु निर्देश। ओपन बुक एग्ज़ाम के तहत अभी एग्ज़ाम होने वाली है, ठीक है। तो उसी में जो पहला निर्देश है, विश्वविद्यालय द्वारा उत्तर पुस्तिका के प्रथम पृष्ठ का प्रारूप विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। मतलब जो आपके आंसर शीट का जो फ्रंट पेज होता है, जिसमें आप अपनी डिटेल्स डालते हैं, रोल नंबर, पेपर कोड वगैरह वगैरह, तो आपको जो फ्रंट पेज है वो यूनिवर्सिटी की साइट से डाउनलोड करना है, वो अपलोड वहाँ पर कर दिया गया है। और जो ये साइट है वो आपको इस वीडियो के लास्ट में मिल जाएगी इसी में, ठीक है। तो प्लीज़ इस वीडियो के लास्ट तक बने रहे हमारे साथ। और इसी में अब उक्त प्रारूप को डाउनलोड कर उसमें उल्लेखित सभी कॉलम की पूर्ति करने के उपरांत उसे अपनी उत्तर पुस्तिका के प्रथम पृष्ठ के रूप में संलग्न करना होगा। मैं भी पहले ही पॉइंट पढ़ रहा हूँ, ठीक है। तो आपने जो आंसर शीट का फ्रंट पेज डाउनलोड कर लिया है, उसको अपने जो भी आप उत्तर पुस्तिका पूरी बनाएंगे, जिसमें कि ए फोर साइज़ के पेज यूज़ करेंगे आप आंसर लिखने के लिए, उनमें सामने में उसे लगाना है, क्योंकि वो फ्रंट पेज है, सीधी सी बात, ठीक है। अब जो टोटल पेज है वो यहाँ पर उन्होंने उसकी संख्या दे दी है, जो कि होगी सोलह, और ये जो सोलह है ये उस फ्रंट पेज को लेकर होगी, ठीक है। फ्रंट पेज को लेकर जो टोटल पेज होंगे वो सिक्सटीन हो सकते हैं। सेकेंड पॉइंट में आते हैं, परीक्षार्थी उत्तर पुस्तिका के मुख्य पृष्ठ पर उत्तर पुस्तिका की कुल संख्या लिखित पृष्ठों की संख्या सहित अंकित करें। आप जितने भी पेज यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, उस उन्हें और मुख्य पृष्ठ को मिलाकर जितने पेज होते हैं उसे आपको मुख्य प्रश्न, मतलब कि जो डाउनलोड किया गया फ्रंट पेज है वहाँ पर एक कॉलम होगा या कोई भी ब्लॉक होगा, वहाँ पर आपको टोटल पेज लिखने हैं कि आपने कितने पृष्ठ यूज़ करे हैं और उसमें मुख्य पृष्ठ भी काउंट होना चाहिए, ठीक है। उत्तर पुस्तिका के तीसरा पॉइंट, उत्तर पुस्तिका के सभी पृष्ठों को इकट्ठा कर साइड से एक उंगली के बराबर मोड़कर ऊपर नीचे और बीच में तीन स्टेपल पिन लगाकर उत-, उसे उत्तर पुस्तिका के रूप में बना लें। मतलब कि जब आप सारे अपने ए फोर साइज़ के पेज यूज़ करके और वो फ्रंट पेज यूज़ करके जब आप एक टोटल अपनी कॉपी बना लेंगे, ओके, तो उसे साइड से एक उंगली के बराबर मोड़ देना है आपको और ऊपर में, बीच में और नीचे में सिंगल सिंगल मतलब टोटल तीन पिन लगा देना है और उसे एक सेट बना देना है अपने आंसर शीट का।
फोर्थ पॉइंट है शब्द सीमा सामान्यतः 250 शब्दों में होगी। आप अपना क्वेश्चन के जो आंसर है वो 250 शब्दों में लिख सकते हैं। परीक्षार्थी को विश्वविद्यालय द्वारा जारी समय सारणी के अनुसार प्रश्न पत्र विश्वविद्यालय की वेबसाइट एवं कक्षावार और विषयवार प्रश्न पत्र एस I S link पर उपलब्ध कराए जाएंगे। मतलब कि आप प्रश्न पत्र कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, तो आपके जो टाइम टेबल है एग्ज़ाम का उसके हिसाब से आप जो अपना क्वेश्चन पेपर है वो यूनिवर्सिटी की साइट से डाउनलोड कर सकते हैं, या वो जो क्वेश्चन पेपर है आपको स्टूडेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम लिंक पर भी उपलब्ध करा दिया जाएगा। दोस्तों मैं आप यहाँ पर आपको सजेस्ट करूँगा कि आप हर चीज़ के लिए यूनिवर्सिटी की साइट फॉलो करें, क्योंकि वहाँ पर आपको साथ ही एक्स्ट्रा चीज़ें भी मिलती रहेगी, जो भी अपडेट आएगी वो सारी चीज़ें और कुछ भी जो भी रिक्वायर्ड है इस एग्ज़ाम के लिए वो सारी चीज़ें विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर मिल जाएगी। तो प्लीज़ उसको फॉलो करें, वहाँ पर रेगुलर विजिट करते रहें। सिक्स पॉइंट जो है, परीक्षार्थी उत्तर पुस्तिका उत्तर लिखने हेतु केवल काले या नीले बॉल पेन का प्रयोग कर सकते हैं। आप केवल काले या नीले बॉल पेन का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, जेल पेन का ना करें। सेवन पॉइंट है, यदि प्रश्न पत्र का प्रारूप खंडों में विभाजित है, आपका जो प्रश्न पत्र है उसमें तीन खंड होंगे, अ, ब और स। तो इसमें ये कहा गया है कि यदि आप अ, अ खंड के क्वेश्चंस लिख रहे हैं और आपके एक अ खंड का जो लिखने के बाद सारे क्वेश्चन समाप्त हो जाए तो आप, और सारे क्वेश्चन समाप्त हो जाने का मतलब, मतलब कि आप अ खंड से सारे आंसर आपने दे चुके हैं तो, और लेकिन फिर भी पेज बचा हुआ है, उसका आंसर देने के बाद बहुत सारा पेज बचा हुआ है, आधे से ज़्यादा पेज, तो वहाँ पर आपको ब खंड स्टार्ट नहीं करना है। जब भी आप नए खंड स्टार्ट करेंगे लिखना, उसका आंसर देना, तो नया खंड आपको नए पेज से ही स्टार्ट करना है। सेवन पॉइंट में बस यही लिखा है, ठीक है, नया खंड नए पेज से उसका आंसर देना है आपको। उत्तर पुस्तिका स्वयं लिखित होनी चाहिए। स्वलिखित उत्तर पुस्तिका न होने की स्थिति में परीक्षा निरस्त करने की कार्रवाई की जाएगी। सीधी सी बात है, आपको अपना, आपकी जो आंसर सीट है वो खुद लिखनी है, खुद अपने आंसर्स लिखने हैं। नाइन्थ पॉइंट पे आते हैं, परीक्षार्थी विश्वविद्यालय द्वारा निर्धारित समय अवधि में उत्तर पुस्तिका निकट के संग्रहण केंद्र में जमा करना सुनिश्चित करें। निर्धारित तिथि पश्चात उत्तर पुस्तिका स्वीकार नहीं की जाएगी। आपको अपना पूरा आंसर लिख के जो भी आपकी बुकलेट बनती है सारे पेजेस की, ओके, उनको आपके जो कलेक्शन सेंटर है जो आपके डिस्ट्रिक्ट में बनाए गए हैं वहाँ पर जाके जमा करनी है। और यदि आपने निर्धारित तिथि में, मतलब वो आपको एक टाइम देंगे, उस टाइम के अंदर आपको जमा करना है, ऐसा नहीं करेंगे आप उसके बाद जाएंगे तो वो लोग उसे स्वीकार नहीं करेंगे, ओके, आपकी जो बुक है वो जो आंसर सीट है वो लोग नहीं लेंगे। तो प्लीज़ अपनी टाइम लिमिट याद रखें, उस टाइम में ज़रूर जमा करें।
टेंथ पॉइंट है, परीक्षार्थी जिस जिले के महाविद्यालय में सम्मिलित हो रहे हैं उसी जिले के निर्धारित संग्रहण केंद्र में उत्तर पुस्तिका जमा करें। आप जिस जिले से है आपको उसी जिले में जो कलेक्शन सेंटर बनाए हैं वहाँ पर ही जाके अपनी जो आंसर सीट है वो जमा करनी है और किसी भी कॉलेज में जमा नहीं करनी है। आपके डिस्ट्रिक्ट के जो कलेक्शन सेंटर है वहाँ पर ही जमा करनी है। और यहाँ पर साथ ही ये भी लिखा हुआ है, देख सकते हैं आप टेंथ पॉइंट में डार्क में, जिले के बाहर से परीक्षा में सम्मिलित हो रहे परीक्षार्थी अपने महाविद्यालय के जिले के अग्रणी महाविद्यालय में डाक द्वारा निश्चित समय में उत्तर पुस्तिका प्रेषित कर सकते हैं। यदि आप अपने ही ज़िले से एग्ज़ाम दे रहे हैं तो अपने ही ज़िले के सीधे जाकर आप कलेक्शन सेंटर जाकर वहाँ पर अपनी जो बुकलेट है वो सीधे जमा कर सकते हैं। लेकिन आप एग्ज़ाम देते टाइम में किसी और ज़िले में हैं, अपने जो गृह जिला कहना चाहिए आप उस ज़िले में नहीं हैं, आप बाहर हैं, तो आपको वहाँ से डाक के द्वारा अपने जो ज़िले के कलेक्शन सेंटर में अपनी आंसर शीट भेजनी है, ठीक है। विश्वविद्यालय द्वारा उत्तर पुस्तिका जमा करने संबंधी तिथि पृथक रूप से जारी की जाएगी। आपको जो इसके लिए टाइम लिमिट है या जो भी डेट है वो आपको आगे जो भी नोटिस आएगा उसमें जारी कर दी जाएगी। तो प्लीज़ ऑफिशियल वेबसाइट को फॉलो करें। इलेवेंथ पॉइंट है, अग्रणी महाविद्यालय का पता, डाक पता, पोस्टल एड्रेस संबंधित महाविद्यालय या विश्वविद्यालय की साइट पर उपलब्ध रहेंगे। आप यदि कैसे भेजें डाक के लिए तो उसको आपको पोस्टल एड्रेस की ज़रूरत पड़ेगी, तो आप उस विद्यालय की साइट पर या यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर भी आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी, ठीक है। ट्वेल्थ है, संग्रहण केंद्र की सूची अग्रणी महाविद्यालय एवं विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर प्रदर्शित कर दी जाएगी। आपको कलेक्शन सेंटर्स देखना है कि आपके डिस्ट्रिक्ट में कहाँ पर है, कौन से कॉलेज को कलेक्शन सेंटर बनाया गया है, तो आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाकर रेगुलर विजिट करें, वहाँ पर आपको मैक्सिमम चीज़ें मिल जाएगी। थर्टीन पॉइंट है, स्वाध्यायी परीक्षार्थियों को असाइनमेंट का प्रश्न पत्र संबंधित अग्रेषण केंद्र, महाविद्यालय के पोर्टल, विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर उपलब्ध कराया जाएगा। मतलब जो प्राइवेट स्टूडेंट है उनको असाइनमेंट का जो क्वेश्चन पेपर है वो अग, संबंधित अग्रेषण केंद्र या महाविद्यालय के पोर्टल या यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर उपलब्ध कराया जाएगा। आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से भी असाइनमेंट का अपना जो क्वेश्चन पेपर है वो डाउनलोड कर सकते हैं प्राइवेट छात्र। फोर्थ फोर्टीन पॉइंट है, प्राइवेट छात्रों को S I S student information link पर पंजीयन कराना आवश्यक है। प्राइवेट छात्र है यदि आप तो आपको भी एस आई एस पर पंजीयन कराना अनिवार्य है। प्रवेश पत्र को उत्तर पुस्तिका के मुख्य पृष्ठ पर निर्धारित स्थल पर चस्पा करें, मतलब स्टेपल करें। आपको प्रश्न पत्र जो आप डाउनलोड करेंगे उसे उत्तर पुस्तिका के मुख्य पृष्ठ पर, ओके, वहाँ पर आपको एक जगह दी जाएगी, वहाँ पर आपको निर्धारित स्टेपल करना है, सीधी सी बात है, अपने प्रवेश पत्र को। परीक्षार्थियों को एस आई एस लिंक के माध्यम से प्रवेश पत्र डाउनलोड करने में कठिनाई हो रही हो तो महाविद्यालय से प्राप्त करें। यदि आप एस आई एस लिंक से जो एडमिट कार्ड है अपने डाउनलोड नहीं कर पा रहे तो आप अपने कॉलेज में जाकर उसे प्राप्त कर सकते हैं या विश्वविद्यालय द्वारा स्थापित परीक्षा कंट्रोल रूम से भी संपर्क कर सकते हैं, वहाँ पर आपको एडमिट कार्ड मिल जाएगा वहाँ से भी। सिक्सटीन पॉइंट है, समस्त परीक्षार्थी को मुख्य पृष्ठ पर अंकित परीक्षा संबंधी निर्देशों का पालन किया जाना अनिवार्य है। ठीक है, जो आपको फ्रंट पेज डाउनलोड करेंगे वहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस भी दिए रहेंगे, तो आप प्लीज़ उसे फॉलो करें। समय समय पर विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर सूचना जारी की जाएगी। विश्वविद्यालय की वेबसाइट जो कि यहाँ पर दी हुई है, ठीक है, W W dot R D U N I G J B P I N dot organisation. Okay, यहाँ पर आप जाकर रेगुलर विजिट करें, वहाँ पर आपको समय समय पर और भी सूचना दी जाएगी। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो। प्लीज़ अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए। Thank you.